Hello friends, welcome to Eminent Academy. तो आज हम टेंथ स्टैंडर्ड साइंस वन का जो नाइन्थ लेसन है Carbon compound, ये लेसन के बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। एंड साथ में ही उसके जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस है जो प्रीवियस ईयर बोर्ड एग्जाम में पूछे गए थे वो क्वेश्चंस के बारे में भी डिस्कस करने वाले हैं। तो ये जो लेसन है Carbon compound, इसका एक्सप्लेनेशन देने वाले जो वीडियोज़ है वो वीडियोज़ का लिंक मैंने ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दिया गया है, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि यहाँ पे एक टेबल दिया हुआ है melting and boiling point of a few carbon compound. तो ये जो क्वेश्चन है वो आपको एमसीक्यू के लिए पूछे जा सकते हैं। अभी हम यहाँ पे देख सकते हैं कि electron dot structure and a line structure of a hydrogen molecule with a single bond. तो ये जो क्वेश्चन है ये आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। यहाँ पे भी हम देख सकते हैं कि electron dot structure and line structure of a methane molecule. तो इस तरह से आपको मीथेन मोलेक्यूल, इथेन मोलेक्यूल या और कई मोलेक्यूल्स होंगे, उनके electron डॉट structure या जो लाइन structure होते हैं ये ड्रॉ करने के लिए एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ये मार्क, ये जो क्वेश्चन है ये टू मार्क्स के लिए पूछा जा सकता है। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये जो क्वेश्चन है Carbon अ वर्सेटाइल एलिमेंट, तो यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है ये गिव रीजन के लिए आ सकता है, why carbon is called a versatile element. या फिर इस तरह का भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि what are the characteristic features of a carbon. तो ये जो क्वेश्चन है ये टू और थ्री मार्क्स के लिए पूछा जा सकता है। यहाँ पे हम इस टेबल में देख सकते हैं कि carbon compound and its molecular masses, तो ये जो क्वेश्चन है ये एमसीक्यू के लिए पूछा जा सकता है। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये जो हाइड्रोकार्बन्स है saturated एंड unsaturated, तो इसके ऊपर शॉर्ट नोट्स या डिस्टिंग्विश के लिए भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। यहाँ पर तुम हर एक पेज पर देख सकते हो कि ये जो तुम्हारे structure है इसका electron and line formula, electron dot structure and line structure ये भी दिखाया गया है, तो आप वहां से देख सकते हो। हम देख सकते हैं कि straight chain hydrocarbon का ये जो टेबल है वो एग्जाम में पूछा जा सकता है। वहाँ पे आपको किस तरह से दिया जाएगा, यहाँ पे सिंगल Carbon है तो सिंगल Carbon को अगर हम हाइड्रोजन को ज्वाइन करते हैं तो उस वो क्या बनता है, तो मीथेन बनता है। उसका नाम क्या है, मीथेन। तो ये आपको इसका मोलेकुलर फार्मूला, उसका नेम ये प्रॉपरली लिखना होगा। तो एग्जाम में ऐसे आ, आ सकता है आपको दो Carbon दिए जाएंगे, तीन Carbon दिए जाएंगे, तो इस तरह से उनके जो structure बनते हैं वो आपको यहाँ पे ड्रॉ करके दिखाने होते हैं, उनके मोलेकुलर फार्मूला लिखना होता है और उनका जो नेम है वो भी आपको लिखना होता है। तो इस तरह का जो क्वेश्चन है वो एग्जाम में आपको पूछा जा सकता है टू या थ्री मार्क्स के लिए। तो इस टेबल में हम देख सकते हैं कि ये जो saturated hydrocarbons है एंड unsaturated hydrocarbons है उनके structure हमें यहाँ पे ड्रॉ करने के लिए आ सकते हैं।
ये क्वेश्चन भी आपको टू मार्क्स के लिए पूछा जा सकता है। अभी ये जो क्वेश्चन है functional group in carbon compound, ये जो क्वेश्चन है वो आपको शॉर्ट नोट्स के लिए भी पूछा जा सकता है, या फिर इस तरह से ये जो टेबल बनाया गया है इस तरह का ये टेबल बनाया जाएगा और आपको फिलअप्स के फॉर्म में टेबल पूछा जा सकता है। मान के चलो कि यहाँ पे इस तरह का ग्रुप दिया जाएगा ओ एच ग्रुप, और उसका नाम आपको लिखना है, तो वो नाम क्या होगा, alcohol होगा। जो है homologous series, homologous series के ऊपर आपको शॉर्ट नोट्स लिखने के लिए आ सकती है। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि homologous series of alkane, homologous series of alcohol, homologous series of alkene. तो इस तरह से आपको यहाँ पे जो स्ट्रक्चर्स है वो बनाने होंगे। फिलअप्स के फॉर्म में भी ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, या उसका structure ड्रॉ करने के लिए पूछे जा सकते हैं, या structure ड्रॉ करके दिया होगा उसका नाम जो है वो आपको लिखना है। तो ये जो क्वेश्चन है वो किसी भी फॉर्म में आपको पूछे जा सकते हैं। तो इसके लिए ये सारे के सारे टेबल आपको प्रॉपरली प्रिपेयर करके जाना है। अभी यहाँ पे ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, nomenclature system of a carbon compound. इसमें IUPAC system दी गई है। यहाँ पे आपको ये carbon compound के structure दिए जाएंगे और उसका आपको IUPAC name जो है वो लिखना है, या फिर IUPAC name दिया होगा और आपको उसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला वहाँ पे लिखना होता है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है टू मार्क्स के लिए। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये यहाँ पे स्ट्रक्चरल फॉर्मूला लिखा हुआ है और उसके IUPAC names यहाँ पे इस तरह से ये लिखे गए हैं। यहाँ पे एक्सरसाइज में प्रैक्टिस के लिए भी और चीज़ें दिखाई गई है। यहाँ पे उसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला है और यहाँ पे आपको उसका IUPAC name लिखना है। यहाँ पे हम देख सकते हैं chemical properties of a carbon compound. तो इसमें कंबशन, ऑक्सीडेशन, ये ऐसी अलग अलग रिएक्शन दी जाएगी और आपको उसके ऊपर शॉर्ट नोट्स लिखनी है और इसके एग्जाम्पल्स के साथ लिखनी है। यहाँ पे हमें देखो, यहाँ पे जो एग्जाम एक्सप्लेनेशन है वो एक्सप्लेनेशन भी लिखना है आपको और इसके एक दो एग्जाम्पल्स भी लिखने हैं ताकि आपको फुल मार्क्स मिल सके। देख सकते हैं कि ये जो addition reaction है या जो नेक्स्ट पेज पे substitution reaction है, ये रिएक्शन के बेस पे आपको क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं या फिर रिएक्शन दी जाएगी और आपको उनके जो प्रोडक्ट्स है वो लिखने होंगे, तो वहाँ पे वो फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्म में भी पूछा जा सकता है। तो आपको ये जो सारी की सारी chemical properties जो है वो उनके रिएक्शन के साथ प्रिपेयर करके जाना है। यहाँ पे आपके टेक्स्ट बुक में बहुत सारे रिएक्शंस दी गई है, जैसे कि dehydration reaction, reaction with a base, esterification reaction. तो ये सारे की सारे रिएक्शन आपको प्रॉपरली करके जाना है। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये जो क्वेश्चन है macromolecules एंड पॉलीमर्स, इसके ऊपर भी आपको शॉर्ट नोट्स पूछे जा सकते हैं। यहाँ पे ये जो macromolecules है, नेचुरल macromolecules है, मैनमेड macromolecules है एंड पॉलीमर्स है, उनके ऊपर भी आपको एक्सप्लेनेशन या शॉर्ट नोट्स के फॉर्म में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो हम देख सकते हैं कि various polymers and their uses. तो ये जो लेसन है, ये लेसन में जितने भी सारे टेबल्स है वो सारे के सारे टेबल्स आप प्रॉपरली याद करके जाओ, क्योंकि ये जो टेबल्स है वो याद करेंगे तो हमारा क्या हो सकता है कि स्ट्रक्चरल फार्मूला जो है उसका भी हमारा स्टडी हो जाएगा, उसके यूजेस जो है वो भी हमें हमारे लर्न हो जाएंगे। तो इस तरह से ये जो टेबल के फॉर्म में करोगे तो याद रखना भी ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो ये सारे के सारे टेबल करके ही जाओ। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये जो टेबल है ये है some natural polymers and their occurrence, तो ये भी आपको करना है। अभी हम ये लेसन का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट देखने वाले हैं, वो है लेसन की एक्सरसाइज। तो लेसन की एक्सरसाइज में जिस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं वैसे के वैसे ही क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में भी पूछे जाते हैं, तो इसलिए आपको ये जो मैचिंग है वो प्रॉपरली करके जाने का है। यहाँ पे आप देख सकते हो draw an electron dot structure of the following molecules. ये जो मीथेन, इथेन, मिथेनॉल, वाटर, इनके आपको electron डॉट structure ड्रॉ करने हैं। देन यहाँ पे इस तरह का भी क्वेश्चन आ सकता है, जैसे कि क्वेश्चन नंबर थ्री में दिया है। यहाँ पे यहाँ पे आपको मोलेकुलर फॉर्मूला दिया जाएगा और, और आपको इनका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला जो है वो बनाना होगा। पे ये जो सारी की सारी शॉर्ट नोट्स है, ये शॉर्ट नोट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये टर्म एक्सप्लेन करो या, अ, write the short note on this, तो इस टाइप का क्वेश्चन आ सकता है। ये जो सारी की सारी शॉर्ट नोट्स है वो इंपॉर्टेंट है, बोर्ड एग्जाम में मोस्ट ऑफ द टाइम ये पूछे गए क्वेश्चंस है। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये write the name of, write the IUPAC name of the following structural formulae, तो इस टाइप का क्वेश्चन आ सकता है आपको टू मार्क्स के लिए। तो हम देख सकते हैं कि जो सिक्स्थ क्वेश्चन है, identify the type of the following reaction of a carbon compound. तो जो हमने कार्बन की केमिकल प्रॉपर्टी स्टडी की थी उसके ऊपर बेस्ड ये क्वेश्चन है, तो आपको इसका जो टाइप है वो आइडेंटिफाई करना है एंड वो लिखना होगा यहाँ पे। तो इस टाइप का क्वेश्चन भी एग्जाम में टू मार्क्स के लिए पूछा जा सकता है। यहाँ पे हमें इस टाइप का क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि हमें उनका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला दिया जाएगा और हमें उनका IUPAC जो नेम है वो लिखना होगा, स्ट्रक्चरल फॉर्मूला हमें लिखना है। तो ये क्वेश्चन भी टू मार्क्स के लिए पूछा जा सकता है। और सबसे लास्ट क्वेश्चन जो है वो यहाँ पे हमें ब्रीफ आंसर लिखने होते हैं। तो ये जो सारे के सारे क्वेश्चन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, because most of the time ये क्वेश्चन जो है वो बोर्ड एग्जाम में रिपीट हुए हुए क्वेश्चन है। तो ये लेसन की एक्सरसाइज आपको अच्छे से करके जाना है। यहाँ पे हम carbon compound ये लेसन के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है वो देखने वाले हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है कंप्लीट द कोरिलेशन, एंड यहाँ पे क्वेश्चन है alkene is to carbon double bond carbon. अभी यहाँ पे अल के लिए पूछा गया है तो alkyne is equal to dash. तो ये जो क्वेश्चन है ये वन मार्क्स के लिए पूछा गया था मार्च 2020 की एग्जाम में। अभी हम सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस।
एंड यहाँ पे क्वेश्चंस है define hydrocarbon, name the types of hydrocarbons. Third question is name the two carbon compounds used in day to day life. ये जो क्वेश्चन है ये थ्री मार्क्स के लिए पूछा गया था मार्च 2020 की एग्जाम में। एंड थर्ड क्वेश्चन है कंप्लीट द फॉलोइंग टेबल। ये जो क्वेश्चन है ये थ्री मार्क्स के लिए पूछा गया था मार्च 2020 की एग्जाम में। और ये जो टेबल है यहाँ पे हम देखते हैं, जो टेबल दिया गया है इसमें ये जो फिल इन द ब्लैंक्स है वो आपको फिल करने हैं। तो यहाँ पे ये जो Carbon के compound है उनका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला हमें ड्रॉ करना है और यहाँ पे इनके जो नेम है वो हमें फिलअप करने हैं। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन है मैच द पेयर, ये क्वेश्चन टू मार्क्स के लिए पूछा गया था जुलाई 2019 की एग्जाम में और ये पेयर्स है, ये आपको इसकी मैचिंग कंप्लीट करनी है। ये क्वेश्चन टू मार्क्स के लिए पूछा गया था। Next question is complete the following flow chart and write the general formula of the alkane. ये क्वेश्चन जो है ये टू मार्क्स के लिए पूछा गया था जुलाई 2019 की एग्जाम में और यहाँ पे ये जो फिलअप्स है ये आपको कंप्लीट करने थे। तो यहाँ पे इनका जो स्ट्रक्चरल फॉर्मूला है वो आपको दिया गया था और यहाँ पे आपको फिलअप्स में उनके IUPAC नेम लिखने थे। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है, the next question is write the first four homologous series of the alcohol. और ये जो क्वेश्चन है ये टू मार्क्स के लिए पूछा गया था मार्च 2019 की एग्जाम में। तो उसके जो फर्स्ट फोर सीरीज है वो यहाँ पे हमें इस तरह से फिलअप करने थे और ये जो क्वेश्चन है ये टू मार्क्स के लिए पूछा गया था। Next question is the carbon compound used in daily life is, ये क्वेश्चन वन मार्क्स के लिए पूछा गया था जुलाई 2019 की एग्जाम में। एंड यहाँ पे ऑप्शन थे edible oil, salt, carbon dioxide and baking soda. The next question is complete the following table and यहाँ पे टेबल दिया गया था, कंप्लीट करना था ये फिलअप्स के फॉर्म में। यहाँ पे आपको common name, structural formula and IUPAC जो है वो रिस्पेक्टिवली फिल करने थे। तो इस तरह से ये वीडियो में हमने important topics previous year board exam के जो क्वेश्चंस थे उसके बारे में सब डिस्कस कर लिया गया है। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो आपके फ्रेंड्स के साथ भी उनको शेयर कीजिए ताकि उनको भी उसका फ़ायदा मिल सके। Thank you.